हेलो बच्चों सो होफुली आप सब बहुत बढ़िया होंगे और अपनी प्रिपेशन बहुत अच्छे से कर रहे होंगे तो मैं जब अपनी स्टुडेंट कम्यूंट के देखता हूँ तो मेरे आस पास मतलब अगर आप देखेंगे सफल होने या सक्सेस्फल होने वाले की न्यूज बहुत कम आती है कितने लोग स्टुडेंट मेरे सामने मुझे हमेशा बहुत सारे बिखते हैं कि स्टुडेंट कर रहे हैं कोई एक साल से struggle कर रहा है, कोई दो साल से, कोई तीन साल से, है ना, अपना रास्ता ढूनने की कोशिश कर रहा है, कोई अभी gate exam की त्यारी कर रहा था पिछले दो सालों से, आप उसको give up कर दिया, आप किसी और exam, SSCJ के लिए, किसी XYZ exam और के लिए try कर रहा है, वो अपने struggle को continue रखा है, और फिर अचानक से new जाती है, तीन साल, चार साल, दो साल, एक साल बाद, कि अच्छा, इस बोच्चे ने finally फोड दिया, SSCJ में फोड दिया, या gate exam में फोड दिया, या ISC चला गया, या किसी PSU में चला गया, या किसी state level exam में फोड दिया, तो आप देखोगे, आते हो, फिर आप धीदरीदर रास्टे ढूटते हो कि मैं इस game में कैसे जी सकता हूँ, और फिर उसके बाद एक time आता है, जब जीतना आप सुरू करते हो, उसके पहले आपको अपने skill set पे काम करना पड़ता है, उसके पहले आपको बहुत सारा hard work करना पड़ता है, उसके पहले हर कोई struggle करता है, maximum बहुत कम लोग मिलेंगे कि हाँ आए और four दिया और successful होगा, तो आपके साथ भी यही हो रहा होगा या पहले हो चुका होगा, आप शायद आप successful होगे अगर आप ये वीडियो देख रहे होगे, तो उस struggle को बेटा इसे जाने मत देना, ये struggle ही आपक आपको जीतना सिखाएगी, आपको रास्ता ढूडना सिखाएगी, चाहे आप गेट में फोड़ोगे, चाहे आप SSCJ में, लेकिन ये struggle ही आपको सिखाएगी, आपको धीरे धीरे पता चलेगा, नहीं गेट में ही मैं फोड़ पाऊँगा, दूसरे आटम, तीसरे आटम में नहीं फोड़ पाऊँगा, तो आप रास्ता चेंज के कहीं और जाके फोड़ दोगे, लेकिन इन बिट्विन जो दो-तीन साल अपने struggle किया होगा, वही आपको strong बनाएगा, वही आपको जीतना सिखाएगा, क्योंकि इस struggle के process में आप अपने skill set पे काम करना सीखोगे, अपन उना, उस struggle में कभी अपने आपको give up मत कर देना, ये game है और तुम इसके part वर, you have to play it at any cost, and अगर आपको ये खेलना है, तो आपको जीतने की कोशिश करती रहनी पड़ीगा, और जीतने का रास्ता एक नए, एक दिन आप ढूंड लोगे, अगर आप कोशिश करते रहोगे, इस struggle से होके गुजरते रहोगे, और इस process में लेकिन आपको अपनी skill set बाकी चीज़ों पर काम करते रहना पड़ेगा, and one day you will definitely find a way, और जितने आप अपने आज पास इस साल news सुने होगे, कहीं succeed होगे, कहीं अच्छा कर लिए, they all gone through this struggle phase, अब उन से आप पूछो के तो था, क्या-क्या कम यार ही, मैंने क्या-क्या काम किया, मैंने कैसे-कैसे overcome किया, तब आपको समझ भाएगा, कई बार आप उसको सुनके demotivate भी होना था, इतना struggle है, लेकिन वो आपको करना पड़ेगा, उससे गुजरना पड़ेगा, तब ही जाके वो जो एक flag दिखेगा, success वाला, तब जाके आपको मिलता है, तो आपको smartly इसको खेलना है, आपको consistent रहके खेलना है, आपको skill set पे काम करते रहना इसको खेलते हुए, and then one day you will definitely succeed, hopefully ये message आपको समझ में आया होगा, बहुत सारे आपके पास-पास लोग struggle करने, आप अपनी struggle जारी रखिए, आप अपन पाए होँगे, इसी तरह के किसी और वीडियो में लिए होँगा, till then, bye bye, and take care of yourself.